नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gargi classes पर। मैं प्रशांत कुमार शर्मा और आज हम डिस्कस करेंगे 20 जून 2020 पे के प्रमुख राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रमों पर आधारित करंट अफेयर्स की आज की क्लास, जिसके अंतर्गत सबसे पहला टॉपिक है गरीब कल्याण रोजगार अभियान। 20 जून 2020 को एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बड़े पैमाने पर ग्रामीण सार्वजनिक कार्य योजना, जिसे गरीब कल्याण रोजगार अभियान भी कहते हैं, उसका शुभारंभ करेंगे। इसका लक्ष्य क्या है? तो इसका लक्ष्य है देश भर के जो ग्रामीण हिस्से हैं उनमें ग्रामीण नागरिकों को आजीविका सहायता प्रदान करना और ख़ास करके उन प्रवासी श्रमिकों के लिए आजीविका समर्थन प्रदान करना, जिसके कारण देश के ग्रामीण हिस्सों में होने वाले आर्थिक प्रभावों को कम किया जा सके। केंद्र सरकार ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान के तहत लगभग 25 योजनाओं को एक साथ ला करके देश भर के 116 जिलों के अंदर इस योजना के तहत लक्ष्य प्राप्त करने की योजना बनाई है। अब योजना किस प्रकार से कार्य करेगी? तो इस योजना के अंतर्गत जो छः राज्यों के 116 जिलों से कुल 6.7 मिलियन प्रवासी जो हैं उनकी मैपिंग की गई है और ये जो प्रवासी हैं वे देश के अंदर जितने भी रिटर्निंग प्रवासी हैं, यानी जितने भी प्रवासी अभी तक अपने घरों की ओर लौटे हैं, उनका, उनकी कुल संख्या का लगभग दो तिहाई भाग है, यानी एक बड़ा जो हिस्सा है वो इन छः राज्यों के अंतर्गत आता है। और ये छः राज्य हैं ओडिशा, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। ये छः राज्य हैं। इस योजना के तहत सरकार की 25 योजनाओं में गृह निर्माण, इसके अलावा घरों में नल कनेक्शन के माध्यम से पीने का पानी, सड़कों का निर्माण आदि योजनाएं इसके अंतर्गत शामिल की गई है। केंद्र वापसी करने वाले प्रवासी कामगारों को इस योजना के तहत उनके कौशल के आधार पर काम दिया जाएगा और इस योजना के लिए जो बजट है वह कल्याण, गरीब कल्याण रोजगार अभियान जो है उसका, उसमें मई माह के महीने में, मई माह में जो केंद्र सरकार के द्वारा घोषित 20 ट्रिलियन का जो राहत पैकेज था उसी के एक हिस्से के रूप में इसके लिए बजट रखा गया है। और वित्त मंत्री ने इसके तहत देश के ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर नए रोजगार अवसर पैदा करने के लिए इकसठ हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की घोषणा भी की थी। और इसी के तहत 18 जून 2020 को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण कल्याण रोज योजना के अंदर पचास हज़ार करोड़ रुपए का संचार किया जाएगा। अगला टॉपिक है मोबाइल आई लैब। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने कोविड नाइन्टीन के परीक्षण की सुविधा प्रत्येक व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए भारत का पहला मोबाइल आई लैब प्रारंभ किया है, इसको लॉन्च किया है। और अब क्या है ये मोबाइल आई लैब? तो ये एक संक्रामक रोग नैदानिक प्रयोगशाला है जिसे देश के सुदूर और आंतरिक और दुर्गम क्षेत्रों के अंदर तैनात किया जाएगा। अर्थात यह एक प्रकार की लेबोरेटरी है जो लेबोरेटरी ऑन व्हील्स, अर्थात जो कि मोबाइल होगी, अर्थात एक जगह से दूसरी जगह जाने में सक्षम है। तो इसे ऐसे क्षेत्रों के अंदर तैनात किया गया है जहां पर जाना इतना आसान नहीं होता है या जिन जहां जो परिवहन है उनकी कमी रहती है, जो सुदूर भाग है, आंतरिक भाग है। DBT AMTH आई लैब, तो कोविड नाइन्टीन के अलावा मोबाइल परीक्षण सुविधा अन्य संक्रामक रोगों का निदान करने में भी सक्षम है। और जिसके अंतर्गत हम बात करते हैं तो जो संक्रामक रोग रोग नैदानिक प्रयोगशाला जो आई लैब है वह कोविड कमांड रणनीति के तहत केंद्रीय विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी ministry of science and technology के जैव प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा समर्थित है। इसकी कुछ विशेषताओं के बारे में बात करते हैं तो ये जो आई लैब है यह हर दिन सी जी एच एस यानी सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम की दरों पर 25 R T P C R यानी reverse transcription polymerase chain reaction test कर सकती है। इसके अलावा यह 300 एलिसा, एलिसा टेस्ट कर सकती है जिसे एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोज टेस्ट कहते हैं। इसके बाद में यह इसके अतिरिक्त यह एच I we test और टी बी जैसी बीमारियों के लिए भी यह टेस्ट कर सकती है। इस प्रकार से विभिन्न प्रकार के टेस्ट इस जो आई लैब है इसके माध्यम से किए जा सकते हैं। इस प्रकार सरकारी प्रयोगशालाओं की संख्या को बढ़ा बढ़ाकर छः सौ निन्यानवे कर दिया गया है और निजी क्षेत्र की प्रयोगशालाओं की संख्या दो सौ चौवन हो गई है। अब हम कमांड के बारे में बात करते हैं। क्या है कमांड? तो एशिया के जो पहले चिकित्सा उपकरण पारिस्थितिक तंत्र के साथ में आंध्र प्रदेश मेडटेक जोन जिसे ए एम टी जेड कहा जाता है और जो विशाखापट्टनम में स्थित है, और डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी डीबीटी, इन्होंने प्रौद्योगिकी की कमी को दूर करने के लिए डीबीटी एएमटीएच कमांड जो Covid med medtech manufacturing development consortium की स्थापना की है। यह देश का पहला आई लैब एएमटीएच में आठ दिनों के रिकॉर्ड समय के अंदर बनाया गया था। सलामी स्लाइसिंग रणनीति क्या है, ये नीति इसके बारे में जानते हैं। तो भारत और चीन के मध्य में हाल ही जो तनाव चल रहा है जो बॉर्डर के ऊपर, उस वजह से एक चीन एक बार फिर से अपनी सलामी स्लाइसिंग रणनीति के तहत चर्चा के केंद्र बिंदु में है।
सैन्य बोलचाल की भाषा के अंदर सलामी स्लाइसिंग शब्द ऐसी रणनीति रणनीति के रूप में वर्णित किया जाता है जिसमें अपने खिलाफ हो रहे विरोध को समाप्त करने और नए क्षेत्रों को हासिल करने के लिए खतरों और गठबंधनों की प्रक्रिया को विभाजित करना और उन पर जीत हासिल करना शामिल है। अर्थात एक संचित प्रक्रिया के माध्यम से एक बहुत बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया जाता है, इसी को सलामी स्लाइसिंग कहा जाता है। अब चीन के संदर्भ में इस रणनीति के बारे में बात करते हैं तो यह दक्षिण चीन सागर और हिमालय के क्षेत्रों के अंदर चीन की क्षेत्रीय विस्तारवादी रणनीति को दर्शाता है। कई रक्षा विशेषज्ञ मानते हैं कि जो डोकलाम के अंदर गतिरोध हुआ था वह हिमालय क्षेत्र के अंदर चीन की सलामी स्लाइसिंग रणनीति का ही परिणाम था और हाल ही में जो गलवान घाटी के अंदर जो गतिरोध बना हुआ है वह भी चीन की इसी रणनीति का एक हिस्सा है। अगर हम विश्लेषकों की माने तो उनका यह मानना है कि जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उसके बाद में चीन दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जो अपने पड़ोसी देशों के क्षेत्राधिकार वाले देशों में अपनी विस्तारवादी नीति को बढ़ावा दे रहा है और यह विस्तार क्षेत्रीय और समुद्री दोनों क्षेत्रों के अंदर हुआ है। अर्थात चीन के अलावा अन्य कोई भी ऐसा देश नहीं है जो कि इस प्रकार से अपनी विस्तारवादी नीति को आगे बढ़ा रहा हो, लेकिन चीन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से इस जो नीति पर लगातार कार्य कर रहा है। अब तिब्बत का जो इसके अंतर्गत हम बात करते हैं तिब्बत के अधिग्रहण की और अक्साई चीन पर कब्जा, इसके अलावा जो दक्षिण चीन सागर के अंदर स्थित पार्सल द्वीप है उनका अधिग्रहण, ये सभी चीन की विस्तारवादी नीति के प्रमुख उदाहरण माने जा सकते हैं। भारत का वह स्थान जहां पर चीन सलामी स्लाइसिंग रणनीति का प्रयोग कर रहा है उनके बारे में बात करें तो सबसे पहली चीज़ हम पूर्वोत्तर भारत की ओर चलते हैं, जहां पर अरुणा अरुणाचल प्रदेश का नब्बे हज़ार वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र है जिस पर चीन इस रणनीति का प्रयोग करता है और भारत के इस भाग को वह दक्षिणी तिब्बत कहता है। अर्थात वह इसे भारत का हिस्सा नहीं मानता, इसे तिब्बत का हिस्सा हिस्सा मानते हुए इसे दक्षिणी तिब्बत के नाम से पुकारता है। इसी प्रकार चीन उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के छोटे-छोटे क्षेत्रों में भी अपना दावा करता रहता है। ध्यान देने की बात है कि चीन डोकलाम पठार पर भी नज़र गड़ाए हुए हैं, क्योंकि यहाँ से वह भारत के सिलीगुड़ी कॉरिडोर पर नज़र रख सकता है और सिलीगुड़ी कॉरिडोर है वो पूर्वोत्तर भारत को देश के बाकी हिस्सों से जोड़ता है। तो इस तरह से यह डोकलाम जो पठार है वह सामरिक दृष्टि से देखा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है दोनों ही देशों के नज़रिए से, और यही एक हिस्सा है जो कि पूर्वोत्तर भारत को देश के शेष हिस्से से जोड़ता है, इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र बनता है और इस पर नज़र रखने के लिए वह डोकलाम पर अपना कब्जा जमाना चाह रहा था।
अगला टॉपिक है हॉग बैजर। हाल ही में पहली बार पूर्वोत्तर भारत के त्रिपुरा जिले के अंदर, त्रिपुरा राज्य के अंदर प्राप्त हुए हॉग बैजर के तीन शावकों को पोषण के लिए सेपाहीजला वन्यजीव अभयारण्य यानी सेपाहीजला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में स्थानांतरित किया गया है। अब ये हॉग बेजर क्या है तो इसके बारे में जानते हैं। तो आप इस तस्वीर के अंदर ये देख पा रहे हैं, ये तस्वीर एक हॉग बेजर की ही है जिसके अंदर सुअर और भालू दोनों की विशेषताएं पाई जाती हैं और यह छोटे फलों और जानवरों को खाता है। 2019 के अंदर इन्हें पूर्वोत्तर भारत के असम राज्य के अंदर देखा गया था और अब इसे त्रिपुरा राज्य के अंदर देखा गया है। हॉग बेजर का जो वैज्ञानिक नाम है वह है आर्क्टोनिक्स कॉलरिस, ये इसका वैज्ञानिक नाम है। इसे IUCN अर्थात International Union for Conservation of Nature, जिसकी स्थापना 5 अक्टूबर 1948 को हुई थी, उसकी रेड लिस्ट के अंदर लुप्त प्राय प्रजाति यानी एंडेंजर्ड स्पीसीज के रूप में इसे सूचीबद्ध किया गया है। अर्थात यह लुप्त प्राय प्रजाति मानी जाती है IUCN के द्वारा, इसकी सूची के अंदर इसे शामिल किया गया है। अब हम बात करते हैं सेपाहीजला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। तो यह अगरतला शहर से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित सेपाहीजला वन्यजीव अभ्यारण्य, जो त्रिपुरा राज्य के चार अभ्यारण्यों के अंदर सबसे बड़ा है। इस अभ्यारण्य के अंदर विभिन्न कृत्रिम झीलें हैं और इसके अलावा प्राकृतिक वनस्पति और प्राणी उद्यान है जिनसे यह घिरा हुआ है और यह अभ्यारण्य तेंदुओं के बाड़े के लिए प्रसिद्ध है। अगला टॉपिक है ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट। हाल ही में नेचर कम्युनिकेशंस नामक पत्रिका में प्रकाशित एक अध्ययन में यह बताया गया कि पृथ्वी के जो आंतरिक भाग में मेंटल का विकास न केवल वायुमंडल के विकास को नियंत्रित कर सकता था बल्कि जीवन के विकास को भी नियंत्रित कर सकता था। यह जो मेंटल जो है, जो पृथ्वी का आंतरिक भाग है, सबसे आंतरिक भाग कोर जिसे कहते हैं, तो उसके अंदर वह जो मेंटल है उसका जो विकास है वह उसके बारे में रिसर्च है ये कि वह अपने स्वयं के विकास के साथ में वायुमंडलीय विकास को भी नियंत्रित करने में सक्षम था और साथ ही वह जैव विकास को, जीवन के विकास को भी नियंत्रित करने के अंदर सक्षम था। अध्ययन यह बताता है कि जो ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट है उससे पहले वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा मौजूद मौजूद थी, किंतु यह वायुमंडल में संकेंद्रित नहीं हो सकी थी, यानी केंद्रित नहीं थी। वायुमंडल में ऑक्सीजन के संकेंद्रित न होने का प्रमुख जो प्रमुख जो कारण था वह था ज्वालामुखी के द्वारा उत्सर्जित गैसों का बड़ी मात्रा में मात्रा के साथ ऑक्सीजन की प्रतिक्रिया। अर्थात ज्वालामुखी जब उद्गार निकलते थे तो उनसे निकल निकाली निकलने वाली जो गैसें हैं वे ऑक्सीजन के साथ में प्रतिक्रिया करती थी, जिससे कि वह संकेंद्रित नहीं हो पा रही थी। जब ज्वालामुखी सक्रिय होते हैं तो उनसे बड़ी मात्रा के अंदर गैसों का वायुमंडल में उद्गार होता है और इन गैसों की प्रकृति पृथ्वी के मेंटल में सामग्रियों की प्रकृति पर निर्भर करती है। अर्थात मेंटल के अंदर जिस प्रकार का के जो मैटर होंगे, पदार्थ होंगे, उसी प्रकार की प्रकृति इससे निकलने वाले उद्गारों की होंगी। इससे निकलने वाली गैसों की प्रकृति भी उसी प्रकार की होगी। ज्वालामुखी उद्गार के लगातार जारी रहने के कारण इससे बाहर आने वाली सामग्री का उत्पादन कम होता गया, जिससे आसानी से ऑक्सीजन के साथ संयोजन किया और पृथ्वी का जो मेंटल है अधिक से अधिक ऑक्सीकृत होता गया। समय के साथ विभिन्न जीवन रूपों के द्वारा उत्पन्न ऑक्सीजन वातावरण में जमा होती गई और इससे ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट की शुरुआत हुई, जिसे जटिल जीवन का मार्ग भी प्रशस्त हुआ। अर्थात जो जैव विकास की जो प्रक्रिया है उसके अंदर ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट है उसकी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। अब ये क्या है ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट, इसके बारे में जानते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि जो पृथ्वी के वायुमंडल में मुक्त ऑक्सीजन की उपस्थिति के कारण ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट की घटना घटित हुई थी। यह घटना ऑक्सीजन से उत्पन्न, ऑक्सीजन उत्पन्न करने वाले साइनोबैक्टीरिया के कारण संभव हो सकी हो सकी, जो कि 2.3 अरब वर्ष पहले बहुकोशिकीय रूपों के अंदर विद्यमान था। यह एक साइनोबैक्टीरिया एक प्रकार का बैक्टीरिया है जो एक कोशिकीय न, न केवल एक कोशिकीय नहीं था बल्कि बहुकोशिकीय रूपों रूपों में भी विद्यमान था। साइनोबैक्टीरिया पृथ्वी के पृथ्वी पर सबसे पुराने जीव माने जाते हैं और ये जीव आज भी महासागरों और गर्म क्षेत्रों के अंदर मौजूद हैं और इन जीवों ने ऑक्सीजन का उत्पादन करके और बहुकोशिकीय रूप रूपों में विकसित होकर सांस लेने वाले जीवों के उद्भव में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। वैज्ञानिकों अगर मान वैज्ञानिकों की अगर माने तो समुद्र और वातावरण के अंदर जो बहुकोशिकीयता जो बहुकोशिकीयता जो विकसित हुई, यानी बहुकोशिकीय जीवों का जो विकास हुआ, वह कुछ ही समय पहले हुआ है और यह समुद्र वातावरण के अंदर मुक्त ऑक्सीजन के स्तर में वृद्धि के कारण प्रारंभ हुआ था। अगला टॉपिक है फर्स्ट बेल इनिशिएटिव। दो सप्ताह के सफल परीक्षण के बाद में केरल राज्य सरकार ने स्कूली छात्रों के लिए फर्स्ट बेल नामक ऑनलाइन कार्यक्रम के द्वारा नियमित कक्षाएं प्रारंभ की हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते जो ये ऑनलाइन पहल जो शुरू की गई है, इसके अंतर्गत जो Kerala infrastructure for technical education यानी काइट के द्वारा नए शैक्षणिक सत्र हेतु कक्षाओं का राज्य सरकार के शैक्षणिक टीवी चैनल विक्टर्स पर प्रसारण किया जा रहा है और ये कक्षाएं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से भी प्रसारित की जाएंगी। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जैसे कि यूट्यूब या जो एप्लीकेशंस हैं इनके माध्यम से इसे प्रसारित किया जाएगा। इसके परीक्षण के लिए इन कक्षाओं का प्रसारण एक जून 2020 से प्रारंभ किया जा रहा किया गया था। इस परीक्षण के दौरान ये पाया गया कि इस कार्यक्रम को छात्रों और अभिभावकों से काफ़ी सकारात्मक प्रतिक्रियाएं मिले और विक्टर्स जो वेबसाइट है उसके माध्यम से एक ही दिन के अंदर 27 टीबी डेटा डाउनलोड किया गया। जो डेटा डाउनलोड के जो मात्रा है उसकी दृष्टि से काफ़ी बड़ी मात्रा में इसे डाउनलोड किया गया है।
उल्लेखनीय है कि पश्चिमी एशिया, इसके अलावा अमेरिका और यूरोप, इन देशों में भी सैकड़ों छात्रों के द्वारा ये कक्षाएँ देखी गई थी और कुछ कुछ कक्षाओं को 40 लाख से भी ज़्यादा लोगों के द्वारा देखा गया था। सभी कक्षाओं को वास्तविक समय में काइट विक्टर्स के FaceBook page और बाद में यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। अगला टॉपिक है मैलाथियान। सार्वजनिक क्षेत्र की कीटनाशक विनिर्माता कंपनी एच I L अर्थात हिंदुस्तान इंसेक्टिसाइड्स लिमिटेड जो है H I L India limited, उसने टिड्डियों के खतरे को नियंत्रित करने में सहायता करने के लिए ईरान को लगभग 25 टन मेलाथियान, जो कि 95 परसेंट अल्ट्रा लो वॉल्यूम का की कैटेगरी का है, उसकी आपूर्ति की है। मेलाथियन एक रसायन है जिसका उपयोग मुख्य रूप से खाद्य उत्पाद उत्पाद पौधों को कीड़ों से बचाने के लिए किया जाता है। मेलाथियन कृषि, आवासीय भूनिर्माण, सार्वजनिक मनोरंजन क्षेत्रों और सार्वजनिक स्वास्थ्य कीट नियंत्रण कार्यक्रमों जैसे कि मच्छर उन्मूलन आदि में व्यापक रूप से उपयोग किया जाने वाला एक कीटनाशक है। मेलाथियन एक ऑर्गेनोफॉस्फेट फॉस्फेट कीटनाशक है जो कि मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, क्योंकि ये अपरिवर्तनीय रूप से एक एंजाइम को अवरुद्ध करने का कार्य करता है और ये जो एंजाइम है वह इन कीड़ों और मनुष्य दोनों के अंदर ही तंत्रिका तंत्र के कार्य करने के लिए जिम्मेदार है, उसके लिए महत्वपूर्ण होता है। इस प्रकार से मानव तंत्रिका तंत्र पर इसका नकारात्मक प्रभाव अधिक देखने को मिलता है। टिड्डियों के संकट का सामना करने के लिए समन्वित प्रयास किए जा रहे हैं, जिसके अंतर्गत हॉर्न ऑफ अफ्रीका, इसके अलावा पूर्वी अफ्रीका और अरब प्रायद्वीप के अंदर व्यापक स्तर पर फसलों को नुकसान पहुंचाने के बाद में डेजर्ट टिड्डों ने मार्च अप्रैल में भारत के अंदर प्रवेश प्रवेश किया था और भारत के अंदर जो राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब, यूपी आदि राज्यों के अंदर कृषि फसलों, बागवानी फसलों और अन्य वृक्षारोपण को इसने प्रभावित किया है। भारत ने टिड्डियों के प्रजनन स्थल पर ही इन्हें नियंत्रित करने के लिए पहल शुरू की है और इस समन्वित प्रयासों के तहत ईरान और पाकिस्तान से संपर्क भी किया गया था और इस इस प्रक्रिया के अंदर ईरान ने इस प्रस्ताव पर अपनी इच्छा भी व्यक्त की थी। इसी के अनुपालन में विदेश मंत्रालय ने ईरान को 25 टन मैलाथियान 95 परसेंट you अर्थात अल्ट्रा लो वॉल्यूम के निर्माण और आपूर्ति के लिए एचआईएल को ऑर्डर दिया था और खाद्य और कृषि संगठन यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की जो रिपोर्ट है उसके अनुसार टिड्डे के हॉपर चरण की आबादी ईरान के सिस्तान बलूचिस्तान क्षेत्र क्षेत्र में बढ़ती जा रही है, जो आने वाले महीनों के अंदर भारत में फसल के नुकसान का कारण बन सकती है। इसलिए एचआईएल देश में टिड्डी नियंत्रण कार्यक्रम के लिए मैलाथियान 95 परसेंट you की आपूर्ति कर रहा है और वर्ष 2019 से अब तक कंपनी ने इस कार्यक्रम के लिए 600 टन से अधिक मैलाथियान की आपूर्ति की है।
तो इसी के साथ हमारी करंट अफेयर्स की आज की क्लास के सभी टॉपिक्स कंप्लीट हो गए और अब बारी है आज के उस प्रश्न की जिसका जवाब आपको इसी क्लास में मिलेगा। तो वह प्रश्न है, हाल ही में खेल मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा खेलो इंडिया योजना के तहत खेलो इंडिया राज्य उत्कृष्टता केंद्र के रूप में मणिपुर राज्य में किस संस्थान को अपग्रेड किया जाएगा? आप अपना जवाब वीडियो को पॉज करके ढूंढ सकते हैं। तो इसका सही जवाब है खुमान लैम्पक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इम्फाल, जो मणिपुर में स्थित है, मणिपुर की राजधानी इम्फाल में स्थित है। तो उसे खेलो इंडिया योजना के तहत खेलो इंडिया राज्य उत्कृष्टता केंद्र के रूप में यानी के I S C E के रूप में इसे अपग्रेड किया जाएगा। इसका जो उद्देश्य है इस योजना का वह है देश के अंदर एक मजबूत खेल पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करना इसका उद्देश्य है। और इसके तहत प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के अंदर ऐसे एक केंद्र की पहचान की जाएगी और उस केंद्र के अब जो इसका जो इस योजना का जो प्रथम चरण है उसके अंदर खेल मंत्रालय ने जो भारत के आठ राज्यों के अंदर राज्य के स्वामित्व वाली खेल सुविधाओं की पहचान की है और अब उन्हें खेलो इंडिया योजना के तहत खेलो इंडिया राज्य उत्कृष्टता केंद्र के रूप में इन सुविधाओं को अपग्रेड करने के लिए कार्य किए जाएंगे। इस टॉपिक के बारे में और अधिक डिटेल जान जानने के लिए आप हमारी 19 जून 2020 की अर्थात कल की क्लास में इसे ढूंढ सकते हैं। इसमें और अधिक टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे और साथ ही आपको अपनी एग्ज़ाम्स से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक्स भी इस क्लास के अंदर मिलेंगे, तो आप इसे ध्यान से ज़रूर देखें। और अब बारी है उस प्रश्न की जिसका जवाब आप सभी को देना है। तो आपके लिए प्रश्न है, हाल ही में बिहार सरकार ने किस फिल्म अभिनेता को बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? आप अपने इस प्रश्न का जो जवाब है वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर दे सकते हैं। साथ ही आप अपने सुझाव और अपने जो फीडबैक्स हैं, अपने इसके अलावा इन स्टडी से संबंधित कोई भी आपकी समस्या है उसके बारे में भी आप हमें कमेंट में लिख करके हमें सूचना दे सकते हैं। Thank you.